हेलो दोस्तों, welcome to our channel exam everyday the ultimate GK solution. तो दोस्तों 17 अगस्त से जो RRC group d का जो EXAM होने वाला है उसका जो है एक ऑफिशियल नोटिस आया है। ये जो है बिल्कुल ही ऑफिशियल नोटिस है और ये इस नोटिस में दोस्तों बताया गया है कि group d का जो है किस तरह का normalisation होगा, normalisation कैसे होगा, परसेंटाइल में से मेथड क्या है, या फिर दोस्तों जो है परसेंटाइल को स्कोर जो है वो किस तरह का आएगा। और दोस्तों जो ये जो है CORRIGENDUM एक दिया गया है उसके थ्रू ये बताया गया है। ये जो है एक बहुत ही बड़ी खबर है आपके, आप अगर RRC group d का EXAM देने वाले हैं तो आपको ये जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और दोस्तों आप पूरा वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको जो है इसमें हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है आपको दिख सके। और दोस्तों बता दूं कि हमारा ये जो टेलीग्राम चैनल है Exam Everyday, इसे आप ज्वाइन ज़रूर कर लेना और इसे सर्च इससे जो है आपको हर एक तरह का जो है पीडीएफ फाइल मिल जाएगा। और दोस्तों हमारा ये जो चैनल है exam everyday the ultimate GK solution, इसे सब्सक्राइब और शेयर भी कर देना दोस्तों। और ये वीडियो को आप लाइक कर देना और बेल आइकन को दबा देना लेटेस्ट वीडियो के लिए। तो देखिए दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है ये government of India ministry of railways और railway railway recruitment board के तरफ से जो है ये नोटिफिकेशन दिया गया है। यहाँ पर जो है जो addendum number one to corrigendum and amendment number four dated seven four two thousand twenty two, यानी दोस्तों जो है ये सात अप्रैल का अमेंडमेंट के तौर से जो है ये नोटिफिकेशन दिया गया है। और दोस्तों यहाँ पर रिगार्डिंग पैरा फिफ्टीन वन ये भी यहाँ पर दिया गया है of detail centralise employment notification, यानी दोस्तों जो है सेन नंबर जो है R R C zero one two thousand nineteen यहाँ पर यहाँ पर दिया गया है लेवल वन पोस्ट। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर दिया गया है with reference to the detailed centralise employment notice, यानी दोस्तों जो सेन है R R C zero one two thousand nineteen published on जो है जो तेईस फरवरी टू थाउजेंड नाइनटीन को जो है ये पब्लिश्ड हुआ था। And corrigendum and amendment number जो है यहाँ पर दिया गया है through the website of R R Bs and inserted in the para fifteen one. Next देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या दिया गया है, for normalisation across shift RRB shall use percentile equivalence. तो दोस्तों rrb को जो है railway recruitment board को जो है परसेंटाइल इक्विवेलेंस का जो है फार्मूला यूज़ करके ये जो normalisation है इसे करना पड़ेगा, ये यहाँ पर दिया गया है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर परसेंटाइल स्कोर पहला वाला क्या दिया गया है, percentile score are scores based on relative performance of all those who appear in for the examination. The mark obtained are transformed into a scale raising ranging from hundred to zero for each shift of examination and the the percentile score is not the same as the percentage of marks. तो दोस्तों मार्क्स का जो हम परसेंटेज निकालते हैं उसका रिगार्डिंग उसका इक्वल यहाँ पर ये जो परसेंटाइल है ये नहीं होता है। इसे दोस्तों जो है कि जितना लोग EXAM दिया है और जो जो हाईएस्ट EXAM नंबर मिला है जिसे उस हिसाब से जो है ये परसेंटाइल स्कोर मिल बनाया जाता है। तो हम इसका फार्मूला देखेंगे थोड़ी देर में। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर दूसरा क्या दिया गया है, the percentile score indicates the percentage of candidates that have scored equal to और below that particular percentile in the examination. तो दोस्तों ये जो है ये ऐसा स्कोर है जो कि जो परसेंटेज है, है कैंडिडेट का जो परसेंटेज है जो इक्वल टू और बिलो है उसके रिगार्डिंग ये जो परसेंटाइल है ये यहाँ पर दिखाया जाता है। Next therefore the topper end of each shift will get the same percentile of hundred which is desirable and this may this marks obtained in the in between the highest and lowest score are also converted into appropriate percentile. यानी दोस्तों जो है हाईएस्ट और लोएस्ट स्कोर जो है उनका भी यहाँ पर दोस्तों जो है कैलकुलेशन किया जाता है जिसके थ्रू जो है ये परसेंटाइल स्कोर बनाया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए तीन नंबर में दिया गया है the percentile score will be normalised score for the examination and shall be used for preparation of merit list. यानी दोस्तों मेरिट लिस्ट के लिए भी दोस्तों जो है ये परसेंटाइल स्कोर ही यहाँ पर नॉर्मलाइज स्कोर की तरह देखा जाएगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों परसेंटाइल स्कोर का जो फॉर्मूला है वो यहाँ पर चार नंबर पैरा में दिया गया है द परसेंटाइल स्कोर या फिर फॉर्मूला। ये देखिए परसेंटाइल स्कोर जो है क्या दिया गया है पहला वाला कि number of candidates appear in the shift that with with raw score equal to और लेस देन द कैंडिडेट. यानी दोस्तों जो है यहाँ पर जो है नंबर ऑफ कैंडिडेट के हिसाब से जो है वहाँ पर एक रॉ स्कोर बनाया जाता है या फिर जो जिसके बाद उसे जो है दोस्तों डिवाइड किया जाता है। देखिए यहाँ पर डिवाइड किया गया है और ये जो डिवाइड किया गया है ये किससे किया जाता है the total number of examine candidates who appeared in the shift and next यहाँ पर इंटू हंड्रेड। तो इसे ये करने से जो है परसेंटाइल स्कोर यहाँ पर निकलता है, उसी के रिगार्डिंग जो है हमारा नॉर्मलाइज स्कोर बनेगा और जिसके रिगार्डिंग हमारा मेरिट लिस्ट बनेगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों क्या दिया गया है पाँच नंबर पैरा में यहाँ पर दिया गया है the percentile score are for the raw score all of all the candidates for all the shift would be merged and shall be shall be called the RRC score. यानी दोस्तों ये जो नॉर्मलाइज्ड स्कोर है या फिर जो परसेंटाइल स्कोर है इसे हम RRC स्कोर के नाम से भी हम बाद में जानेंगे। और नेक्स्ट यहाँ पर दिया गया है which will be then be used for the compilation of result and further processing for deciding the merit allocation. यानी दोस्तों जो है ये जो है फर्दर यहाँ पर चेक किया जाएगा के बाद बाद में जो प्रोसेसिंग होगा उसमें भी ये जो है ये RRC स्कोर चेक किया जाएगा जो परसेंटाइल स्कोर का ही है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों यहाँ पर छः नंबर पैरा में क्या दिया गया है, छः नंबर पैरा में कुछ इस तरह का छः नंबर पैरा में कुछ इस तरह का दिया गया है यहाँ पर the percentile score will be calculated up to five decimal places. तो दोस्तों ये जो है फाइव डेसिमल प्लेसेस के बाद जो है बाद तक जो है इसे कैलकुलेशन किया जाएगा, ताकि क्योंकि आपको पता होगा कि बहुत ही ज़्यादा जो है कैंडिडेट है, कैंडिडेट शायद वन पॉइंट वन फाइव करोड़ के आसपास जो है एग्जामिनेशन देगा। फॉर्म तो फिलअप हुआ था वन पॉइंट टू फाइव करोड़ तक, पर दोस्तों उसका जो है कुछ लोगों का जो है फॉर्म रिजेक्ट हो गया। उसके बाद दोस्तों जो है लगभग जो जो है वन पॉइंट वन फाइव करोड़ जो है लोग यहाँ पर EXAM देंगे। तो उस हिसाब से दोस्तों जो है अगर क्लियरली जो अगर रिजल्ट दिखाया जाए तो इसके लिए जो है यहाँ पर फाइव डेसिमल प्लेसेस तक जो है यहाँ पर कट ऑफ दिखाया जाएगा, यहाँ पर जो है परसेंटाइल स्कोर जो भी जो है लिया जाएगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों पैरा सेवन में यहाँ पर दिया गया है in case two or more candidate securing same normalisation percentile percentile score. यानी दोस्तों अगर दो दो कैंडिडेट का अगर दो कैंडिडेट का या फिर दोस्तों तीन कैंडिडेट का अगर ये जो परसेंटाइल स्कोर है या फिर जो नॉर्मलाइज्ड स्कोर है उसे वो अगर सेम हो गया तो क्या होगा कि their merit position shall be determined by By age criteria, यानी दोस्तों जो है उनका जो मेरिट पोजीशन वो डिटरमाइन किया जाएगा उनका एज, उनके एज के हिसाब से, यानी अगर ओल्डर है तो जो है पहले हायर रैंक में आएगा और दोस्तों जो छोटा है वो जो है बाद के रैंक में आएगा। या फिर दोस्तों ये ये भी अगर ये एज भी अगर सेम हो गया तो देन अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर, यानी दोस्तों ए टू जेड इस, इस जो है अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में इसे जो है दोस्तों सजाया जाएगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, through through railway administration reserve the right of right to modify the formula and adopt different different formula based on technical consideration. यानी दोस्तों जो है railway एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन के पास जो है ये क्षमता है कि वो जो है ये जो हमारा जो परसेंटाइल का जो फार्मूला था उसे वो जो है फर्दर चेंज कर सकते हैं या फिर कोई कोई और जो है फार्मूला एडॉप्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए दोस्तों यहाँ पर दिया गया है, ये देखिए यहाँ पर डेट दे दिया गया है बारह अगस्त को जो है ये नोटिफिकेशन rrb के तरफ से जो है दिया गया था। जाने से पहले बता दूं दोस्तों हमारा ये जो चैनल है Exam Everyday, इसे आप सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और दोस्तों जो है बेल आइकन को दबा देना। और ये जो है ये हमारा जो है टेलीग्राम चैनल है, इसे भी आप जो है सब ज्वाइन कर लेना ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो के और दोस्तों जो है पीडीएफ वगैरह यहाँ पर मिल सके।